हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी नाश्ता की रेसिपी लेके आई हूँ जिसको एक बार बनाओगे तो बार बार बनाना चाहोगे। इतना स्वादिष्ट क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार होती। इसको हम बची हुई रोटी से बना के तैयार करेंगे जो बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। जब आपको कुछ क्रिस्पी टेस्टी खाने का मन करे तो इस नाश्ते को आप झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने उबला हुआ आलू को इस तरह से अच्छे से मैश करके तैयार कर लिया। आप चाहो तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। फिर इस तरह से अच्छे से मैश करने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच खड़ा जीरा डाल देना, आधी छोटी चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देना, आधी छोटी चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देना, आधी छोटी चम्मच इसमें फ्लेवर के लिए चाट मसाला डाल देना। आप चाहो तो इसमें नींबू का रस या इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इस तरह से डालने के बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक या आधी छोटी चम्मच डाल सकते हैं। इसमें खूब सारे धनिया डालें और अच्छे से इसको मिक्स करके रेडी कर लीजिए। हमारा आलू का स्टफिंग तैयार है। इस तरह से आप सिंपली तरीके से या अपने टेस्ट के अनुसार आलू का स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। फिर एक बाउल लीजिए, उसमें दो से तीन चम्मच गेहूँ आटा डालिए। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं। फिर आधी छोटी चम्मच इसमें नमक या टेस्ट के अनुसार नमक डालें। फिर इसमें थोड़ी सी मिर्ची और एक चम्मच सफ़ेद वाले तिल लीजिए और बारीक कटी हुई धनिया डाल देना है। मेरे पास कुछ प्याज के पत्ते थे, उसको मैं मैंने इस तरह से कट करके डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से बैटर बना के रेडी कर लेना है। इस घोल को ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, मीडियम सा, मीडियम में इस तरह से बना के तैयार कर लेना है। इससे जो नाश्ता बनाएंगे ना उसको डीप करके हम लोग फ्राई करेंगे। इस तरह से अच्छे से मिलाते हुए इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए और अच्छे से मिलाते हुए इसका इस तरह से बैटर बना के तैयार कर लीजिए। इस तरह से मैंने तैयार करके रेडी कर ली, इसको साइड में कीजिए। और मैंने इस इधर लेफ्ट ओवर रोटी लिए हैं, जो रात के बचे हुए रोटी ले सकते हैं या ताज़े बना के भी ले सकते हैं इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो इस तरह से रोटी लीजिए और कट, किसी भी कटोरी या गिलास की सहायता से इसको इस तरह से राउंड शेप में कट कर लेना है। आप किसी कटर का भी यूज कर सकते हैं। इस तरह से गो
मैंने इस तरह से ग्लास से ही राउंड शेप में कट कर लिया। ग्लास को हल्के से प्रेस करने से इस तरह से राउंड शेप में रोटी कट करके तैयार हो जाता है। सभी रोटियों को इसी तरह से कट करके तैयार कर लेना है। फिर बोर्ड के ऊपर इस तरह से अच्छे से इसको फिल कर देना है। फिर जो आलू का स्टफिंग हम लोग बना के रखे थे ना, उसको इसके ऊपर एक चम्मच इस तरह से डाल देना है और हल्के हाथों से इस तरह से इसको फैला देना है ताकि रोटियों के ऊपर अच्छे से आलू का स्टफिंग लग जाए। इसी तरह से सभी रोटियों के ऊपर लगा के रेडी कर लेना है। फिर जो और बचा हुआ है ना राउंड शेप में कट करके रोटी, उसको इस तरह से अच्छे से इसके ऊपर लगा देना है ताकि आलू का स्टफिंग निकले ना। इस तरह से मैंने सभी रोटियों के ऊपर इस तरह से राउंड शेप में अलग से लगा दिया है। इससे ना जो आलू का स्टफिंग है बाहर नहीं निकलेगा। इस तरह से सभी को तैयार करने के बाद जो हम लोग आटे का घोल बना के रखे थे ना, उसमें इसको डिप करेंगे। इस तरह से डिप पहले से नहीं करना है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, जब तभी इसको डिप करके तेल में इस तरह से डालना है। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद ही मैंने जो रोटी का नाश्ता बना के रखे थे ना, उसको इस आटे के घोल में डिप कीजिए और इस तरह से डाल देना है। गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रहना चाहिए और इस तरह से डिप करने के बाद अच्छे से डाल देना है। मैंने दो ही डाले हैं और इस तरह से नीचे का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद इसको पलट देना है। अलटते पलटते इसको क्रिस्प होने तक पका लेना। इस तरह से हम बची हुई रोटी से बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से आप भी बची हुई रोटी से बना के रेडी कर सकते हैं। अगर घर में कोई मेहमान आए तो इस नाश्ते को आप झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। किसी को पता ही नहीं चलेगा कि बची हुई रोटी से बना इतना स्वादिष्ट ये नाश्ता बन के तैयार होती है। इस तरह से अलटते पलटते हुए मैंने इसको क्रिस्प होने तक पका लिया है और इस तरह से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद
मैंने इसको इस तरह से निकाल लिया है। इस तरह से दोनों को निकालने के बाद जो बचे हुए नाश्ते ना, उसको भी इसी तरह से सेम प्रोसेस से करके रेडी कर लेना है। सभी रेडी होने के बाद इसको इस तरह से प्लेट में निकालिए और तैयार है। बची हुई रोटियों का बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता लग रहा है ना, बहुत टेस्टी। तो इस तरह से आप भी बना के ज़रूर देखना। इस तरह से बची हुई रोटियों का नाश्ता की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो फैमिली फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.